शहर में दिन प्रतिदिन भूमाफियों के खिलाब शिकायत और जमीन से समन्दी शिकायत बढ़ती ही जा रही है इसका अच्छा खास अधारन सोमभार को ग्रहमंतरी द्वारा लिए गए शिकायत निवारन शेभिर में भी देखा गया जिसमें आधिक तर मामले भूमाफियों और जमीनों से समन्दित थे अब ऐसा ही एक मामला शेहर में सामने आया है चिटनिस प्रानिवासी खुशाल पडोले के मानकपूर स्थित प्लोट पर कुछ लोगों ने अवैद तरीके से होटल बनाया अईसी जानकारी उन्होंने बीसियन के समख्ष दी उन्होंने बताया कि मानकपूर में उनका एक प्लोट है जिस पर लोगडाउन के दौरान उन्हें के पडोस में रहने वाले कुछ लोगों ने अवैद तरीके से होटल बनाया हाला कि उनकी पास किसी भी प्रकार का कोई भी दस्तावेस नहीं है फिर भी वो लोग उन्हें धमका रहे है इस बारे में उन्होंने अधिक जानकारी देते हुए कहा कि उन्होंने मानकापूर पुलिस में भी शिकायत दर्स की फिर भी किसी भी प्रकार की कोई भी कारवाई पुलिस द्वारा नहीं की गई जिसके बाद उन्होंने एनमसी में भी शिकायत दर्स की और मन्तपा का तोड़ो दस्ता वहाँ पर पहुचाबे पर फिर भी उन्होंने किसी भी प्रकार की कारवाई नहीं की प्रशासन से कारवाई की मांग और न्याय की गुहार लगाई इस वरान उन्होंने कहा कि उनके पडोसी आरिफ मिर्जा और उनके परिवार की कुछ सदस्यों नहीं उनकी जमीन पर कबजा किया है और उन्हें वो डरा और धमका रहे हैं जिसके चलते उन्हें तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है अमचा प्लाट वर अरिफ मिर्जा यन्नी कबजा केला है होटल बन ला है आमे वरान वर तला मुझे वर्निंग देता है परन पर तो अमाला हाकलोन देता है धमकी देता है आमाला वरान भर भंड़न करता है अमाला कुंधस काम करो देतना होता तो आनि लोगडाउन असले करना नी तैने अपला कबजा करूंगे तिला है ते आमाला नया हव आनि आमची जागा आनि पोलिस कंप्रेंट ही के लिए है आमी आमाला आमची जागा परत में आवी आनि आमी कर्परेशन मदे सगर करूं आमाला तो धमकी देता है वारंवर आमाला धमकी देते फिर्यादी द्वारा ये सवाल भी उठाया गया कि मन्ता का तोड़ दस्ता भले ही वहाँ आया था पर फिर भी वे किसी भी प्रकार की कारवाई की ये बिना वहाँ से चले क्यों गए इस सवाल का वे जवाब चाते है और इस मुद्धे पर न्याय की मांग भी फिर्यादी द्वारा की गई क्यामरा पोसन राजकुमार मोड की साथ दिशाहटवार बीसी न्यूस नाकपूरं